हेलो एवरीवन, static quiz में आपका स्वागत है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो आज से हम ये जो न्यू इनिशिएटिव है जिसको स्टार्ट कर रहे हैं, तो हर संडे को हम स्टैटिक से टॉपिक से रिलेटेड क्विज रखेंगे। इसके अंदर बेसिकली हम एक या दो सब्जेक्ट को कवर करेंगे। जैसे सपोज करो आज हमने Polity और History को कवर कर किया है, तो नेक्स्ट संडे को ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, उससे नेक्स्ट संडे को इकोनॉमी या इसके अलावा साइंस वाला जो सेक्टर है उन सबको। तो इस तरीके से हम जो बेसिक जो सब्जेक्ट्स हैं उनको कवर करने की कोशिश करेंगे हर संडे को इस तरीके से 10 से 15 क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स आज का जो डिस्कशन है वो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि जो रेगुलेटिंग एक्ट है 1773 का, क्या ये पहला एक्ट था जिसके थ्रू जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उनकी जो एक्टिविटीज़ को जो रेगुलेट करने की कोशिश की गई। इसके अलावा जो सेकंड स्टेटमेंट में उसने बोला है कि इसने जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की जो फाउंडेशन है उसका लेट डाउन किया था। तो फ्रेंड्स दोनों स्टेटमेंट बेसिकली इसके अंदर करेक्ट हैं। इससे पहले अगर हम बात करें 1773 के जो रेगुलेटिंग एक्ट की, तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट जो आया था उसके आने के पीछे जो बेसिक कुछ रीजंस थे कि जो यहाँ पे जो कंपनी थी, कंपनी 1757 में एक रिवोल्ट होता है, वो एक बैटल होता है, बैटल ऑफ प्लासी इन बंगाल, और फिर 1765 में बैटल ऑफ बक्सर होता है जिसके अंदर कंपनी को बेसिकली जो दीवानी राइट्स थे बंगाल, बंगाल, बिहार और उड़ीसा, इन सेक्टर्स के दीवानी राइट्स मिल चुके थे। तो उसके बाद में कंपनी यहाँ पे कंटिन्यू जो टेरिटरी का एक्सपेंशन कर रही थी। इसके अलावा जो करप्शन था, करप्शन का जो, जो रेट था वो काफ़ी हाई चला गया था विद इन द डेट. जो कंपनी ऑफिसर्स थे उनका प्रॉपर जुडिशियल सिस्टम भी नहीं था। इसके अलावा कोई भी सेंट्रल अथॉरिटी नहीं थी यहाँ पे कंपनी को रेगुलेट करने के लिए। तो कंपनी के जो खिलाफ है जो रेगुलरली जो आवाज़ हैं वो जो ब्रिटेन के अंदर उठ रही थी। और इसके अलावा एक लॉबी थी जो कंटिन्यू कंपनी के अगेंस्ट में अपनी वॉइस को रेज कर रही थी। इसके साथ ही लेटेस्टली 1772 के अंदर कंपनी ने वन, वन मिलियन पाउंड जो वन मिलियन पाउंड का लोन है जो गवर्नमेंट से मांगा, अप्लाई किया लोन के लिए, तो उसके साथ ही यहाँ पे कंपनी के ऊपर रेगुलेशन की जो डिमांड थी वो उठी। तो 1773 में पहली बार रेगुलेटिंग एक्ट आया जो जिसने कंपनी की एक्टिविटीज़ को रेगुलेट किया। इसके अलावा सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की जो फाउंडेशन है वो लेट डाउन की गई, और ये जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की जो फाउंडेशन है वो पीक पर पहुंचती है फ्रेंड्स 1833 में, जब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया। इसमें पहली बार बनाया गया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। इसके अलावा बात करें 1833 वाले एक्ट के थ्रू बनाया गया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। अब पहली बार कोई ऑल ओवर इंडिया का एक, एक गवर्नर जनरल बना। इसके अलावा बात करें फ्रेंड्स, अगर हम बात करें डिवोल्यूशन की, कि वापस से फिर जब डिवोल्यूशन हुआ, जो डिसेंट्रलाइजेशन स्टार्ट हुआ, तो आफ्टर द 1857 के बाद से डिसेंट्रलाइजेशन स्टार्ट होता है और ये पीक पे पहुंचता है फ्रेंड्स 1935 एक्ट तक, जिसके अंदर यहाँ पे प्रोविंशियल जो गवर्नमेंट इस्टेब्लिश होती है, कांग्रेस के जो कुछ जगह सरकार भी बनती है। तो फ्रेंड्स ये एक जर्नी है जो सेंट्रलाइजेशन और डिवोल्यूशन, डिसेंट्रलाइजेशन की। तो फ्रेंड्स ये कुछ रीजंस थे। इसके अलावा जो कंपनी है वो यहाँ पे फर्स्ट जो बैटल हुआ था उनका मैसूर के साथ में, हैदर अली के साथ में, वो बैटल भी हार गई थी। तो ये भी एक रीज़न था कि कंपनी जो 1769 के अंदर एक बैटल थी जिसको डिफीट हो गया, जो फर्स्ट एंग्लो, एंग्लो मैसूर वार भी बोलते हैं, हैदर अली की लीडरशिप में थी, तो वहाँ पे हार गई। इसके अलावा बंगाल के अंदर फेमाइन आया, टेरिबल फेमाइन था, तो इसकी वजह से कंपनी के ऊपर रेगुलेट किया गया। तो फ्रेंड्स वो सो आपको पता ही होगा, इसके अंदर कुछ, कुछ पॉइंट्स लाए गए। वो जो वारेन हेस्टिंग्स थे उनको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया। इसके अलावा उनकी 4 मेंबर्स की जो काउंसिल, गवर्नर जनरल की काउंसिल आई। इसके अलावा अगर हम फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि इसमें जो सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश हुआ कलकत्ता के अंदर में, प्रेजेंट्स एंड ब्राइब्स लेने से रोका गया यहाँ के जो कंपनी के जो सर्वेंट्स थे उनको। इसके अलावा जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है वो इस्टेब्लिशमेंट में आया। तो friends C is the correct answer. So next question की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर फ्रेंड्स पूछा है कि डबल गवर्नमेंट किसने इस्टेब्लिश किया। बेसिकली डबल गवर्नमेंट से अगर हम मतलब समझें तो इसका जो मीनिंग है वो है कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का जो ऑफिस इस्टेब्लिश किया गया, जो court of directors and board of control, board of control. तो इसमें भी जो बेसिकली वहाँ पे जो एक्चुअली में उस टाइम जो ब्रिटिश में जो प्राइम मिनिस्टर थे, जो पिट्स नाम के जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने गवर्नमेंट का भी कंट्रोल और कंपनी का भी एक्टिविटीज़, गवर्नमेंट तो पॉलिटिकल अफेयर्स को देखेगी, गवर्नमेंट तो पॉलिटिकल अफेयर्स को देखेगा, और जो कंपनी है उसका काम है कॉमर्शियल्स को। अगर हम बात करें कंपनी की जो कॉमर्शियल की जो एक्टिविटी थी, जिनको कम, जो मोनोपोली थी कंपनी की completely in the commercial sector, तो उस कंपनी की मोनोपोली को जो अबोलिश करने से रिलेटेड एक तो 1813 के अंदर, 1813 के अंदर पहली बार except two things, China and tea, तो चाय और चाइना दो ऐसी चीज़ें जिनको छोड़ के कंपनी की जो कॉमर्शियल सेक्टर में जो मोनोपोली थी उसको अबोलिश किया गया बाद में। और कम्प्लीटली मोनोपोली की अगर बात करें तो वो 1833 में कम्प्लीटली अबोलिश हो गया था। कम्प्लीटली अबोलिश हुआ 1833 के अंदर, जो कंपनी की जो कॉमर्शियल सेक्टर जो कंपनी को दिया गया था और जो गवर्नमेंट का वहाँ पे जो ब्रिटिश क्राउन है उसका जो काम था पॉलिटिकल अफेयर्स को देखना। तो ये जो डबल गवर्नमेंट जो पिट्स इंडिया एक्ट के थ्रू इस्टेब्लिश में इस्टेब्लिशमेंट में आया, तो पिट्स वहाँ पे विलियम पिट्स जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम में, उनके नाम से ये एक्ट बनाया, पिट्स ऑफ इंडिया एक्ट। तो चार्टर एक्ट ऑफ 1813 में तो आपको फ्रेंड्स अभी बताया कि चाय और चाइना को छोड़ के जितनी भी कंपनी की जो मोनोपोली थी उनको अबोलिश किया गया। 1833 में कम्प्लीटली अबोलिश हुआ और कंपनी को प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज से बना दिया गया। एक्ट ऑफ सेटलमेंट जो एटीन सेवनटीन एटी वन का है, एक्चुअली में जब 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया फ्रेंड्स, तो उसके अंदर जो गवर्नर जनरल की काउंसिल थी, जुडिशरी का पहली बार इस्टेब्लिशमेंट में आया जो कोई अकाउंटेबल रखे कंपनी को। तो जो गवर्नर जनरल की काउंसिल थी, इसके अलावा जो प्रेजेंट्स एंड ब्राइब्स लेने से जो मना किया गया वहाँ के कंपनी के सर्वेंट्स को, तो इस वजह से इन उन सब जो रोक लगा दी गई थी उन सबको रोकों को इम्यून करने के लिए कि जुडिशल सिस्टम के ऊपर जो गवर्नर जनरल की काउंसिल है उससे रिलेटेड जो लोग हैं या गवर्नर जनरल की काउंसिल से जो अगर कोई भी डिसीजन लेती है तो वहाँ के जो जुडिशल सिस्टम जो सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश हुआ था कलकत्ता के अंदर, उस सुप्रीम कोर्ट का कोई भी जुरिस्डिक्शन नहीं रहेगा इनके ऊपर में। तो ये तो एक्ट ऑफ सेटलमेंट था जो जो भी डिफेक्ट्स थे 1773 के एक्ट के उनको देखने के लिए आया था। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ इस क्वेश्चन की अगर आंसर की बात करें तो पिट्स इंडिया एक्ट यहाँ पे राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स हम नेक्स्ट चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कि कौन से एक्ट के थ्रू जो इम्यूनिटी दी गई, जो अभी हमने डिस्कस किया गवर्नर जनरल की काउंसिल को servants of company from supreme court की जुरिस्डिक्शन से। तो अगर हम फ्रेंड्स हम बात करें एक्ट ऑफ सेटलमेंट, जिसको अमेंडमेंट एक्ट जो 1773 का अमेंडमेंट एक्ट था उसके थ्रू आया था। रेगुलेटिंग एक्ट के थ्रू ये सब पावर्स दी गई थी कि सुप्रीम कोर्ट का इस्टेब्लिशमेंट, उसका ज्यूरिसडिक्शन जो देखना था, कम एक सुप्रीम कोर्ट का इस्टेब्लिशमेंट हुआ था कलकत्ता के अंदर, तो उसका ज्यूरिसडिक्शन था, जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उन सबको कंपनी को मोर अकाउंटेबल रखने के लिए वो एक्ट आया था। इसके अलावा पिट्स इंडिया एक्ट की तो फ्रेंड्स अभी हमने देखा डबल गवर्नमेंट, यहाँ पे court of directors, board of control और कम्प्लीटली डिस्टिंग्विश किया बिटवीन द कंपनी के जो पॉलिटिकल या कॉमर्शियल जो अफेयर्स हैं उन दोनों के बीच में। चार्टर एक्ट ऑफ 1813 की अगर हम बात करें तो 1813 में हमने देखा कि कंपनी की जो कॉमर्शियल मोनोपोली थी उनको अबोलिश कर दिया गया, एक्सेप्ट चाय और चाइना, चाय और चाइना को छोड़कर, टी एन चाइना को छोड़ के जितनी भी कंपनी की जो मोनोपोली थी उनको अबोलिश किया। कंप्लीटली मोनोपोली को अबोलिश किया गया फ्रेंड्स 1833 के अंदर में। इसके अलावा जो क्रिश्चियन मिशनरीज को जो अलाउ किया गया वो 1813 के एक्ट के थ्रू अलाउ किया गया था फ्रेंड्स। जो क्रिश्चियन मिशनरीज यहाँ पे एजुकेशन के पर्पज़ से अलाउ किया गया था। उसी टाइम में इंडिया में रेनेजेंस जो सोशल रिफॉर्म मूवमेंट मूवमेंट्स का स्टार्ट हुआ था। एक पर्सन है जिनको फादर ऑफ इंडियन रेनेजेंस बोला जाता है। तो friends this is all about this question. तो अगर हम करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें तो act of settlement is the correct answer, जिसके थ्रू इम्यून किया गया कंपनी के ऑफिसर्स को कि वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन इनके ऊपर अप्लाई नहीं होगा। तो फ्रेंड्स अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स हमने ये क्वेश्चन को अभी करंट अफेयर का जो सीरीज चल रहा है उसके अंदर हमने डिस्कस किया था। अभी रिसेंटली जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमारे बने हैं। इसके अलावा बात करें इलेक्शन कमीशन की फ्रेंड्स, तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। इसके अलावा मल्टी मेंबर बॉडी है फ्रेंड्स। मल्टी मेंबर बॉडी का हमने डिस्कस किया हुआ है फ्रेंड्स, तो हम इसको एक बार फिर से देखते हैं। मल्टी मेंबर 1989 तक तो सिंगल मेंबर बॉडी थी, फिर उसके बाद में जब वोटिंग का एज रिड्यूस किया गया, आठ इक्कीस साल से रिड्यूस करके अठारह साल कर दिया गया कि एटीन ईयर्स का जो पर्सन है वो एलिजिबल है फॉर वोटिंग के लिए, तो उस टाइम में फिर इसको मल्टी मेंबर बॉडी बॉडी बना दिया गया। बाद में दोबारा इसको चेंज कर दिया गया और नाइनटीन नाइन्टी थ्री फोर से नाइनटीन नाइन्टी थ्री फोर से जब से पंचायती राज सिस्टम आया था सेवेंटी थर्ड या seventy fourth constitution amendment act के थ्रू, तो उसके बाद से इसको मल्टी मेंबर बॉडी है, one C E C, one chief election commissioner. इसके अलावा अगर बात करें दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। अगर बात करें रिमूवल, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो रिमूवल है वो जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट की तरह रिमूवल का प्रोसीजर है। अगर बात करें इन दो चीफ टू इलेक्शन कमिश्नर का अगर रिमूवल है तो रिकमेंडेशन होनी चाहिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की। इसके अलावा अगर रीजनल कमिश्नर्स जो बनाए जाते हैं on the recommendation of chief election commissioner, तो इसका भी अगर रिमूवल है तो on the recommendation of chief election commissioner. तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास टू जो डिफरेंट पावर्स हैं इलेक्शन कमिश्नर से, तो ये हैं कि इनकी रिमूवल और इनके अपॉइंटमेंट से related, appointment of regional commissioner and removal of election commissioner and regional commissioners के रिमूवल में चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो रिकमेंडेशन है वो लागू होती है, मतलब कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपनी रिकमेंडेशन देनी होती है। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें कि हमारा जो 324 आर्टिकल के थ्रू फ्री एंड फेयर जो इलेक्शंस को कंडक्ट कराने के लिए चीफ इलेक्शन कमीशन को इस्टेब्लिश किया गया, ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल तो बॉडी है, इसके अलावा मल्टी मेंबर बॉडी भी है। और फर्स्ट चीफ इलेक्शन हमारे सुकुमार सेन थे, ये भी एक करेक्ट ऑप्शन है। तो friends C is the correct answer. इसके अलावा फ्रेंड्स ये आपको ऐसे कोई भी अगर हम बात करें फर्स्ट फाइनेंस कमीशन है, चीफ इलेक्शन कमीशन है, इसके अलावा सी वी सी, अगर ऐसे कोई कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है तो उसके फर्स्ट जो मेंबर चेयरमैन इनके बारे में हमको पता होना चाहिए। बेसिकली काफ़ी बार अभी यूपीएससी भी थोड़ा इस, इस टाइप से क्वेश्चन पूछने लग गए हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स हमने इलेक्शन कमीशन की और भी जो बातें थी वो हमने डिस्कस की हैं मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में, जो पार्टीज़ के लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगाया जाता है। जिस दिन जो इलेक्शंस अनाउंस होते हैं उसी दिन से मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लग जाता है। Model code of conduct basically ये है कि अगर इंडिया के कोई किसी स्टेट के अंदर, सपोज करो इंडिया के महाराष्ट्र स्टेट के अंदर अगर इलेक्शन कंडक्ट हो रहे हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी ऐसी स्कीम को नहीं वो कर सकती, पास नहीं कर सकती कि जिससे महाराष्ट्र के पीपल्स को बेनिफिट मिले। ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे अगर करना पड़े तो गवर्नमेंट को क-, जैसे मान लो उसी टाइम इलेक्शन के टाइम ही वहाँ डिजास्टर कोई आ जाता है या अर्थक्वेक आ जाता है, तो ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे तो सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी रिलीफ जो एक्टिविटी है या रिलीफ फंड को वहाँ इम्प्लीमेंट कर सकती है। बट अगर नॉर्मल टाइम है तो उस टाइम में गवर्नमेंट नहीं कर सकती, अ, क्योंकि model code of conduct basically जो सेम लेवल प्लेइंग फील्ड जितनी भी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके लिए कि किसी भी पार्टी को एज ना मिले इलेक्शन के अंदर में। इसके अलावा इसके अंदर जितनी भी गाइडलाइंस हैं कि ले-, जो इलेक्ट्रॉनिक जो कैंपेनिंग है वो किस तरह किस टाइप से करना है। इसके अलावा, अ, कोई, कोई भी कैंडिडेट के द्वारा जो एक्सपेंडिचर है वो ज़्यादा तो नहीं हो रहा, तो एक्सपेंडिचर का भी एक लिमिट है, तो that is model code of conduct है फ्रेंड्स। इसके अलावा और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं जो election commission during the elections लेता रहता है, अ, to conduct the free and fair election. एक बहुत ही फेमस इलेक्शन कमिश्नर थे हम, हमारे टी एन शेषान। तो टी एन शेषान के बारे में फ्रेंड्स आप रीड करना, हमारे एथिक्स के आंसर से रिलेटेड टी एन शेषान का जो नेम है वो वेरी इंपॉर्टेंट है। तो friends this is all about election commission, C is the correct answer. तो फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर फ्रेंड्स पूछा है कि जो हमारा अमेंडमेंट एक्ट है और उसके अंदर कौन से सब्जेक्ट से रिलेटेड अमेंडमेंट एक्ट है। तो फ्रेंड्स हमने अभी देखा 61 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू वोटिंग की एज को रिड्यूस किया गया था, 18 साल तक, अ, कर दिया गया था, 21 साल से कम करके। इसके अलावा फ्रेंड्स हमने फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जो टेंथ शेड्यूल है, tenth schedule about the anti defection law, तो उसको, अ, इम्प्लीमेंट किया गया था। अगर हम फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट की बात करें फ्रेंड्स, 1985 के अंदर ये आया था, 1985 में, अ, और ये एंटी डिफेक्शन लॉ से रिलेटेड है फ्रेंड्स। अगर हम बात करें फ्रेंड्स एंटी डिफेक्शन लॉ, तो एंटी डिफेक्शन लॉ अगर हम बात करें व्हाट इज डिफेक्शन, तो अगर हम पॉलिटिकल जो डेफिनेशन है वो तो ये है कि friends the crossing of the floor of the house in the unethical manner. The crossing of the floor of the house means अगर को फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि अगर, अ, स्पीकर का जो सीट है वो ये है, तो जो, जो हमेशा जो भी गवर्नमेंट पावर में होती है वो हमेशा राइट साइड के अ, साइड उनको बैठना होता है, उनका जो सीटिंग पैटर्न होता है, और लेफ्ट साइड में वो ये जो लेफ्ट और राइट है वो स्पीकर की चेयर के अकॉर्डिंग है, तो this is the right according to speaker chair. तो राइट साइड में जो गवर्नमेंट पावर में होती है वो फॉर्म करती है, और जो लेफ्ट साइड में वो गवर्नमेंट उन मेंबर्स को सिटिंग, सिटिंग पे अरेंजमेंट होता है जो पावर अपोजिशन में है। तो the crossing of the floor of the house का मीन्स ये है कि फ्रेंड्स यहाँ से क्रॉस करके कोई इस ग्रुप से इस ग्रुप को ज्वाइन कर ले या यहाँ से यहाँ, अनएथिकल मैनर व्हाट। अब एथिकल और अनएथिकल इसमें टू बाई थर्ड का मर्जर एक एक्सेप्शन है कि अगर ये विद इन द पार्टी अगर एक्टिविटी सही नहीं है तो two by third peoples merge करके दूसरी पार्टी मर्ज हो जाए तो इसको एक एक्सेप्शन दिया गया है इसमें। इसके अलावा फ्रेंड्स एंटी डिफेक्शन लॉ की अगर हम बात करें तो इंडिपेंडेंट मेंबर्स जो इलेक्ट होके आते हैं, जिनको निर्दलीय बोलते हैं, जो इंडिपेंडेंट मेंबर्स जो इलेक्ट होके आते हैं उनके ऊपर एंटी डिफेक्शन लॉ इंप्लीमेंट होता है अगर वो कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें नॉमिनेटेड मेंबर्स की, अब नॉमिनेटेड मेंबर्स की हम बात करें रिसेंटली जो हमारे फोर जो very famous person regarding to the music या स्पोर्ट्स से पी टी उषा जी जो हैं उनको अभी प्रेसिडेंट ने नॉमिनेट किया है। तो नॉमिनेटेड मेंबर्स का कुछ टाइम पीरियड दिया जाता है फ्रेंड, सिक्स मंथ का टाइम पीरियड है नॉमिनेटेड मेंबर्स को कि अभी आप सिक्स मंथ तक कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर आप चूज करना चाहो तो चूज कर सकते हो। अगर आप कोई भी पार्टी चूज नहीं करते हो तो आपको फिर उसके बाद में आप कोई भी पार्टी चूज नहीं कर सकते। विद इन द सिक्स मंथ इनको टाइम पीरियड होता है नॉमिनेटेड मेंबर्स का। अगर फ्रेंड्स हम बात करें नॉमिनेटेड मेंबर्स की तो ट्वेल्व मेंबर्स जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं वो नॉमिनेट कर सकते हैं राज्यसभा के अंदर। इसके अलावा friends Anglo Indians, two Anglo Indians का जो प्रोविज़न था, पहले लोकसभा के अंदर भी प्रोविज़न था कि अगर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से कोई पीपल्स हैं उनको प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला है तो president of India two Anglo Indian peoples को नॉमिनेट कर सकते हैं लोकसभा के अंदर। बट इस प्रोविज़न को फ्रेंड्स एक सौ चार वन जीरो फोर जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इस प्रोविज़न को हटा दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इस प्रोविज़न को हटा दिया गया कि एंग्लो इंडियंस नहीं को नॉमिनेट नहीं कर सकता। इसके अलावा जो एक एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से मेंबर जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है L A state legislative assembly, वहाँ भी नॉमिनेट कर सकता था गवर्नर। तो इस प्रोविज़न को भी फ्रेंड्स एक सौ चार कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू रिमूव कर दिया गया। तो this is about the fifty second constitution amendment act जो टेंथ शेड्यूल है। और इसके अलावा टेंथ शेड्यूल में फ्रेंड्स हमने एक केस भी देखा है कि हो तो हिलोहन केस है नाइनटीन नाइन्टी टू का, जो जिसमें बताता है कि स्पीकर ने जो भी डिसीजन लिया उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। फ्रेंड्स जुडिशियल रिव्यू अलाउ किया है उस केस में कि जो नाइनटीन नाइन्टी टू की हो तो हिलोहन केस है, तो आप इस केस के बारे में रीड करना। तो friends ninety second constitution amendment act के बारे में पूछा है कि एट्थ शेड्यूल में जो लैंग्वेज ऐड की गई, तो फ्रेंड्स एट्थ शेड्यूल की अगर हम बात करें तो ट्वेंटी टू लैंग्वेजेज हैं। स्टार्टिंग में यहाँ पे फोर्टीन लैंग्वेज थी, तो नाइन्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के एक्ट के थ्रू चार लैंग्वेजेज को ऐड किया गया, बोडो, डोगरी, मैथिली और संताली। बी डी एम एस ये एक फॉर्मूला है, बोडो, डोगरी, मैथिली और संताली। तो इन चार लैंग्वेजेस को ऐड किया गया फ्रेंड्स इसके थ्रू। तो आपको फ्रेंड्स ये 14 से लेकर जो हमारी जो जर्नी है 22 की, ये भी हमको पता होनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी बार यूपीएससी इस तरीके से जो माइन्यूट से माइन्यूट क्वेश्चंस पूछ लेता है कभी-कभी एक स्टेटमेंट के रूप में कि कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू कौन सी लैंग्वेज ऐड की गई। तो फ्रेंड्स अगर इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो तीनों option three pairs three only इसमें अंदर करेक्ट हैं। ये आई थिंक ये रॉन्ग लिख दिया गया है फ्रेंड्स, ये one pair two pair three pair होना चाहिए था यहाँ पे, तो बेसिकली थ्री तीनों पेयर्स करेक्ट हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में फ्रेंड डीलिमिटेशन कमीशन से रिलेटेड है कि जो डीलिमिटेशन कमीशन है जिसको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कॉन्स्टिट्यूट करते हैं तो उसके जो मेंबर्स कौन होते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम डीलिमिटेशन कमीशन की बात करें तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन होता है जो आर्टिकल 82 के थ्रू अगर सेंटर की अगर पार्लियामेंट की पावर सीट्स को अगर चेंज करना है या उनको विड्रॉ करना है, रीड्रॉ करना है तो उससे रिलेटेड है। आर्टिकल 170 जो है वो बेसिकली स्टेट लेजिस्लेचर से रिलेटेड है। अगर हम बात करें फ्रेंड्स जो डीलिमिटेशन कमीशन में तो उसके अंदर जो थ्री मेंबर्स होते हैं, रिटायर के सुप्रीम कोर्ट के रिटायर जज, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इसके अलावा जिस स्टेट के अंदर जो सीट है जो गिरती है, लाइक द अगर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की भी सीट है तो वो किसी, जैसे हम बात करें कि हरियाणा, हरियाणा के अंदर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की टेन सीट हैं, तो अगर वहाँ भी कोई किसी सीट के अंदर चेंज करना है तो बेसिकली वहाँ का जो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वहाँ से कोई उस स्टेट से कोई होना चाहिए। तो ऐसे तीन मेंबर्स डिलिमिटेशन कमीशन के होते हैं और इसकी जो रिकमेंडेशन होती हैं डिलिमिटेशन कमीशन की वो बाइंडिंग होती हैं फ्रेंड्स। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें अभी तक इंडिया में चार बार डिलिमिटेशन कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट किया गया है, 1952, 1962, इसके अलावा बात करें फ्रेंड्स 1973 और 2002। तो चार बार अभी तक डिलिमिटेशन कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। वैसे प्रोविजन तो ये है कि आफ्टर एवरी सेंसस अगर चेंज सीटें सीट्स के अंदर कुछ भी चेंज होता है, जो पार्लियामेंट की जो सीट्स हैं या स्टेट लेजिस्लेचर की, आफ्टर एवरी सेंसस। इसके अलावा फ्रेंड्स डिलिमिटेशन कमीशन का एक लैकिंग भी है कि ऑन पॉपुलेशन बेसिस पे हम जो रिप्रेजेंटेशन को डिसाइड करते हैं, तो ये हमारे जो पॉपुलेशन जो कंट्रोल का जो हमारे जो बेसिकली जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं कि हमको जो पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है, तो उनके कम्प्लीटली अगेंस्ट ये बायस है कि हम जो ऑन द पॉपुलेशन बेसिस के ऊपर हम जो वोटिंग का जो सीट्स है वो डिसाइड करते हैं। इसी में अभी रिसेंटली एक टॉपिक और न्यूज़ में चल रहा था फ्रेंड्स, कास्ट सेंसस। तो कास्ट सेंसस का भी यही एक लैकिंग है कि अगर हम बता दिया जाए कि अगर किसी भी कास्ट का कि ये पॉपुलेशन है तो उसके अंदर फ्रेंड्स ये भी लैकिंग है कि अगर किसी कास्ट की पॉपुलेशन सपोज ट्वेंटी लैक्स है और अदर कास्ट हैं जिनकी कुछ कोई डोमिनेटिव कास्ट है, उनकी पॉपुलेशन वन करोड़ के आसपास है, तो ये लोग फिर पॉपुलेशन ग्रोथ के लिए वो करेंगे, कोशिश करेंगे। तो फिर इसमें जो वुमेन का जो स्टेटस है कि वो स्टेटस में फिर से रिड्यूस आ जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी वजह से ये जो कास्ट सेंसस हैं, इसके अलावा जो पॉपुलेशन से रिलेटेड हमारे इलेक्शन का जो प्रोसीजर है, तो इनका कुछ लैकिंग है, जो आप अगर मेंस का आंसर है तो इसमें ये आप लिख सकते हो। तो friends one and two is the correct answer यहाँ पे, एक और दो यहाँ पे सही है, रिटायर्ड जज और चीफ इलेक्शन कमिश्नर। इसके अलावा अगर हम बात करें स्टेट जो जिस भी स्टेट के अंदर होता है तो उस स्टेट के जो रेस्पेक्टिव स्टेट है, रेस्पेक्टिव जो स्टेट है उस स्टेट के इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड आदमी होने चाहिए। तो ऐसे तीन आदमी, तीन मेंबर्स इसके अंदर होते हैं। सीबीआई के चीफ तो इसके अंदर नहीं होते हैं। इसके अलावा सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का भी कोई इससे कोई रिलेशन नहीं है friends. So friends next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर फ्रेंड्स पूछा है कि who is the father of renaissance, जो इंडिया का जो सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स थे उनके फादर ऑफ इंडियन रेनेजेंस किनको बोला जाता है, तो राम मोहन रॉय जो हैं उनको बोला जाता है। अगर हम फ्रेंड्स बात करें इनके नेम के आगे एक प्रीफिक्स लगता है राजा राम मोहन रॉय, तो राजा का जो टाइटल था इनको अकबर सेकंड नाम के एक हमारे किंग थे, Akbar second, Akbar second, that is not famous, वो फेमसली जो अकबर हैं हुमायूं के बाद में जो अकबर आते हैं वो नहीं है ये। अकबर सेकंड ने इनको ये टाइटल दिया था क्योंकि इनको बेसिकली वहाँ विजिट करना था, तो आ, किंग ने अपना जो प्रेफिक्स देके कि किंग के रिप्रेजेंटेटिव हैं, जैसे हम देखते हैं कि आजकल जो जी ट्वेंटी की जो समिट्स होती हैं उनके अंदर जो शेरपा जो कॉन्सेप्ट है, जो गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव होता है शेरपा, जो रिसेंटली हमारे अमिताभ कांत जो से नीति आयोग के सीईओ थे उनको बनाया गया है। तो फ्रेंड्स राजा राम मोहन राय इसके पॉपुलरली बताया जाता है कि इंडियन रेनेसांस जो मॉडर्न मैन थे इंडिया के उस उस टाइम में। इसी टाइम में फ्रेंड्स एटीन थर्टीन थ्री का, एटीन थर्टीन का एक्ट आया था। एटीन थर्टीन के एक्ट के थ्रू जो क्रिश्चियन मिशनरीज को अलाउ इसीलिए किया गया था कि जो एजुकेटेड इंडियंस हैं, जो जिन भी एजुकेटेड इंडियंस को ऐसे लगे कि जो हमारे सोसाइटी के अंदर एविल्स या सो, सोशल जो एक्टिविटीज़ हैं वो काफ़ी डेरोगेटरी हैं, तो उस वजह से वो क्रिश्चियनिटी के लिए या मॉडर्न रिलीजन की तरफ अट्रैक्ट हों, तो इस वजह से भी friends Christian missionaries allow allow की गई थी। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें दादा दादा भाई नारोजी, तो ये लेट फेज में आते हैं और ये ड्रेन ऑफ वेल्थ जो बुक है कि कैसे ब्रिटिश लोगों ने यहाँ से जो पैसा था उसको ड्रेन करके वहाँ लेके गई। गोपाल कृष्ण गोखले जो गांधी जी के गुरु माने जाते हैं। इसके अलावा बाल गंगाधर तिलक जो हमारे रिवॉल्यूशनरी हैं और काफ़ी अच्छा काम किया था इन्होंने, जैसे जो गणेश और शिवाजी फेस्टिवल है जिनको ऑर्गेनाइज किया, पीपल्स को एक जगह एक जगह एकत्रित किया। इसके अलावा गणेश और शिवाजी फेस्टिवल जो इन्होंने सेलिब्रेट किया उसका अगर हम पॉजिटिव देखें तो हमारे जो लोकल जो हीरोज़ हैं उनके बारे में हम वर्शिप करना स्टार्ट किए, उनको प्रेज करना स्टार्ट किए, पीपल्स एक जगह इकट्ठा होना स्टार्ट किए, तो एक जगह मिले तो एक दूसरे के बारे में जानने लगे कि सेम सोसाइटी के अंदर क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो ये सब चीज़ें जो बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा स्टार्ट की गई थी। सो फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो वुमेन से रिलेटेड है, महिलाओं से रिलेटेड कोई ऑर्गेनाइजेशंस हैं और उनके जो रिलेटेड जो पीपल हैं उनके बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। अगर हम विडो रीमैरिज की बात करें फ्रेंड्स तो जो विष्णु शास्त्री पंडित हैं उनके द्वारा 1916 में ये स्टार्ट किया गया था, 1916 के समय। अगर हम बात करें इंडियन वुमेन यूनिवर्सिटी की फ्रेंड्स तो डी के कार्वे के द्वारा स्टार्ट किया गया था फ्रेंड्स, डी के कार्वे के द्वारा ये स्टार्ट किया था। ये फ्रेंड्स जो वुमेन यूनिवर्सिटी है ये 1916 में स्टार्ट की गई थी, मैंने यहाँ गलती से बता दिया। अगर विडो रीमैरिज की बात करें तो वो विष्णु शास्त्री पंडित वुमेन यूनिवर्सिटी है वो डी के कार्वे के द्वारा। इसके अलावा इसमें बोला बताया है कि भारतीय, भारतीय स्त्री महामंडल जो सरला देवी चौधरानी के द्वारा इलाहाबाद के अंदर स्टार्ट किया गया था फ्रेंड्स 1910 में। इसके अलावा बात करें हम फ्रेंड्स लेडीज़ सोशल कॉन्फ्रेंस, तो ये बेसिकली जो पार्ट था जो नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस जो फ्रेंड्स एक ऑर्गेनाइजेशन थी 1887 में जो बना नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस, तो ये 1887 के अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन था फ्रेंड्स जो बना था। इसको जो फाउंडर थे वो थे M G Ranade, Mahadev Govind Ranade, M G Ranade इसके फाउंडर थे, एम जी रानाडे। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो रघुनाथ राव, तो रघुनाथ राव और एम जी रानाडे इसके फाउंडर थे नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस। तो उसी का पार्ट था लेडीज सोशल कॉन्फ्रेंस जिसको रामाबाई रानाडे ने स्टार्ट किया था। अगर हम फ्रेंड्स नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की बात करें तो वहाँ इन्होंने भी जो चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट में काफ़ी मूवमेंट चलाया था। इनका एक मूवमेंट है जिनको बोलते हैं प्लेज मूवमेंट, जो प्लेज मूवमेंट को बोलते हैं। तो प्लेज मूवमेंट इन्होंने बेसिकली अगर जो स्टार्ट किया था वो इसलिए स्टार्ट किया था अगेंस्ट द चाइल्ड मैरिज, जो नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस जिसका पार्ट है लेडीज सोशल कॉन्फ्रेंस जिसको रमा, रमाबाई रानाडे ने स्टेब्लिश किया था। तो फ्रेंड्स 1, 3 एंड 4, 1 3 4, तो 3 पेयर्स यहाँ पे करेक्टली मैच हैं, तो C is the correct answer friends. इस टाइप के क्वेश्चन फ्रेंड्स अब कंटिन्यू यूपीएससी पूछ रहा है। तो अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में फ्रेंड्स पूछा है कि जो लॉर्ड डलहौजी का जो टाइम था, लॉर्ड डलहौजी, तो उनके टाइम पीरियड में कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ हुई। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें लॉर्ड डलहौजी का जो टाइम पीरियड था 1848 से लेकर और 1856 तक था।
जस्ट बिफोर जो हमारा पहला आज़ादी का स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, जिसके थोड़े दिन पहले ही ये इनका टाइम पीरियड एंड हुआ था। तो 1857 के टाइम ये यहाँ पे गवर्नर जनरल नहीं थे। तो अगर फ्रेंड्स हम बात करें जो हमारी पहली ट्रेन थी, जो पहली ट्रेन थी वो तो 1853 में चली थी, तो इन्हीं के टाइम चली थी। इसके अलावा जो सतारा का जो अनेक्स अनेक्सेशन किया था इन्होंने, इन्होंने एक कॉन्सेप्ट लेके आए थे डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, कि कोई भी राजा यहाँ पे कोई भी यहाँ पे जो किंग है इंडिया में, अगर उसके जो हेयर है वो हेरिडिटरी हेयर नहीं है तो उनको फिर उनका जो भी किंगडम है उसको ये अनेक्स कर लेंगे। जिसके अंदर सबसे पहले इन्होंने सतारा को एक्स अनेक्स किया, सबसे पहले इन्होंने सतारा को अनेक्स किया, उसके बाद इन्होंने जैतपुर, उसके बाद में इन्होंने जैतपुर, जैतपुर को अनेक्स किया, इसके बाद में संबलपुर, संबलपुर को अनेक्स किया फ्रेंड्स। इसके अलावा झांसी को भी अनेक्स किया था इसी के थ्रू, उदयपुर, उदयपुर, झांसी, इसके अलावा नागपुर, अवध, ये बहुत सारे किंगडम्स हैं जिनको जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स है जिसके थ्रू अनेक्स किया गया। तो कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि जो 1857 का जो रिवोल्ट था उसके अंदर जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स था क्या वो भी रिस्पॉन्सिबल था क्या? तो फ्रेंड्स कोई भी जब रिवोल्ट होती है तो उसके टू रीजन्स होते हैं, एक तो होता है लॉन्ग टर्म रीजन और एक होता है शॉर्ट टर्म रीजन। अगर हम बात करें 1857 की तो ये कुछ लॉन्ग टर्म रीजन थे डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की ऐसे अनेक्स करना। अगर हम शॉर्ट टर्म रीजन की बात करें तो उस टाइम में जो एनफील्ड राइफल आई थी और जिसकी वजह से जो रिलीजियस जो सेंटिमेंट्स है उनको हर्ट करने की कोशिश की गई थी कि, तो इस वजह से वो शॉर्ट टर्म कंसिक्वेंस थे और ये लॉन्ग टर्म है कुछ जो भी कोई रिवोल्ट होती है। इसके अलावा फ्रेंड्स पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट इन्होंने बनाया था, जो कैनाल गंगा के ऊपर जो कैनाल बनाया गया, तो जो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट्स हैं जिनको पीडब्ल्यूडी बोला जाता है प्रेजेंट टाइम में, जो तो इन्होंने पीडब्ल्यूडी काफ़ी बना, हर स्टेट के अंदर प्रोविंस के अंदर बनाया। विडो रीमैरिज एक्ट था जिनको जो हमारे ईश्वर चंद्र विद्यासागर हैं जिनकी वजह से विडो रीमैरिज एक्ट आया, जिनके प्रयासों की वजह से, तो वो भी डलहौजी के टाइम में आया था। इसके अलावा अगर हम डलहौजी की बात करें, लॉर्ड डलहौजी के टाइम में सेकंड जो एंग्लो सिख वॉर था वो भी इन्हीं के टाइम हुआ था फ्रेंड्स। वुड्स डिस्पैच जो एजुकेशन से रिलेटेड है, वर्नाकुलर में एजुकेशन देने से रिलेटेड, तो वो, वो एजुकेशन से रिलेटेड भी इन्हीं के टाइम आया था फ्रेंड्स। तो D is the correct answer यहाँ पे, ये डी करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स इस टाइप से आपको किसी भी जो गवर्नर जनरल हैं इन सब की जो उनके टाइम क्या-क्या इवेंट्स हुए उनके बारे में पता होना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स हम ट्रेन के अलावा अगर हम बात करें जो टेलीग्राफ है, जो टेलीग्राफ है वो भी इन्हीं के टाइम में स्टार्ट हुआ था। तो टेली बेसिकली जो कम्युनिकेशन के लिए दो ही चीज़ें रिस्पॉन्सिबल थी। वैसे बेसिकली जब ट्रेन है, जो ट्रेन स्टार्ट की गई थी ब्रिटिश के द्वारा, वो तो उनका मेन जो मोटिव था वो था कि जो रॉ मटेरियल है उसको ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्ट करना in inside the interior of the country, देश के कोने कोने से उनको मटेरियल को इकट्ठा करना था। बट जैसे ही ट्रेन आई तो इंडिया में अब आप देखिए कि अगर ट्रेन गुजरात से अगर कोई ट्रेन बंगाल की तरफ जा रही है तो बंगाल के पीपल गुजरात के पीपल से कॉन्टैक्ट में आई, जो कम्युनिकेशन था वो स्टार्ट हुआ। विद इन द टेरिटरी हम लोग एक जो कंसोलिडेशन की जो फीलिंग है, जो अगर हम बात करें कि हम एक ही लैंड से बिलोंग करते हैं, वो वाली फीलिंग आई। इसके अलावा जो टेलीग्राफ के थ्रू एक दूसरे को लेटर लिखना या एक दूसरे के थ्रू मैसेज स्प्रेड करना, तो वो भी सब हमारे जो फ्रीडम जो फाइटर्स थे उन्होंने इन सब चीज़ों को यूज़ किया। तो एक्चुअली ब्रिटिश ने अपने कम्युनिकेशन के लिए ये सब चीज़ें स्टार्ट की थी, बट बाद में इनका यूज़ तो जो इंडियंस ने भी किया और ये हमारे जो फ्रीडम स्ट्रगल में लोगों को एक करने के लिए काफ़ी रोल प्ले की हैं। तो friends D is the correct answer यहाँ पे। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि जो राष्ट्रकूटा एम्पायर था तो राष्ट्रकूटा एम्पायर्स को किसने फाउंड किया था? तो friends Danti Durga is the right answer है यहाँ पे। राष्ट्रकूटा एम्पायर की अगर हम फ्रेंड्स बात करें तो चालुक्य डायनेस्टी थी, तो चालुक्य डायनेस्टी का जब डिक्लाइन हुआ तो उसके बाद में राष्ट्रकूटा एम्पायर का इस्टेब्लिशमेंट दंती दुर्गा ने किया। वहाँ के एक राजा थे करका का डेथ, मतलब उनका असैसिनेशन करके या उनको वॉर के अंदर हरा के, और इनकी जो कैपिटल थी वो थी फ्रेंड्स मान्यखेट, मान्यखेट कैपिटल थी। इसके अलावा फ्रेंड्स राष्ट्रकूटा एम्पायर इसलिए भी फेमस है कि Rashtrakuta from south, Gurjara Pratihara from the west and Pala from the east. तो यहाँ पे जो कन्नौज के अंदर जो कन्नौज वहाँ पे एक, एक सिंबल ऑफ सोवरेनिटी या वेल्थ का एक प्रोस्पेरिटी का एक सिंबल माना जाता था उस टाइम में कन्नौज। कन्नौज का वहाँ पे उस टाइम में वेरी फेमस होने के पीछे दो रीजन थे फ्रेंड्स। एक तो जो रिवर का फ्लो, तो दैट टाइम जो इन, इनलैंड वाटरवेज के थ्रू जो ट्रैवल किया जाता था या सामान का जो एक दूसरी जगह भेजा जाता था वो इसलिए काफ़ी इम्पोर्टेंट था। एक फर्टाइल लैंड के अंदर जो गंगा एंड अगर यमुना का जो लैंड है डोआब वाला, वहाँ पे लोकेटेड था, तो इस वजह से कन्नौज वेरी फेमस था। प्रेजेंटली जो उत्तर प्रदेश में है कन्नौज। तो फ्रेंड्स कन्नौज के लिए ये तीनों फाइट किया करते थे, ये तीनों डायनेस्टी। इस तो इस वजह से दंती दुर्गा की जो डायनेस्टी है राष्ट्रकूटा डायनेस्टी, इसी के एक राजा थे ध्रुव। तो ध्रुव ने उस डायनेस्टी को उन्होंने इस अलायंस के अंदर काफ़ी बार पार्टिसिपेट किया। इसके अलावा बात करें फ्रेंड्स इनके अगर कुछ मॉन्यूमेंट्स की, तो इनके कैलाशनाथ जो टेंपल है, एलोरा का जो कैलाशनाथ टेंपल है, वो राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के द्वारा ही बनाया गया है friends. So friends next question की अगर हम बात करें तो next question is about the Kalyana Mandapa. तो कल्याणा मंडपा से रिलेटेड है। अगर हम बात करें फ्रेंड्स तो विजयनगरा एम्पायर से रिलेटेड है, जिसको Harihar and Bukka thirteen thirty six, thirteen thirty six में हरिहर एंड बुक्का ने इसको रूल किया है। अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स इसके अंदर चार डायनेस्टी थी जो बेसिकली इसके अंदर रूल किया करती थी। और कृष्णदेव राय इसके वेरी फेमस किंग हैं, तो आपको कृष्णदेव राय के बारे में पता होना चाहिए। इससे पहले यूपीएससी ने भी एक बार कृष्णदेव राय से क्वेश्चन पूछा है। तो कल्याण मंडपा इज़ जो डिवाइन मैरिज है, जो भगवानों की जो शादी होती है एक टेंपल के अंदर है, तो उससे रिलेटेड ये फीचर है। जो विजयनगरा जो किंगडम है उसी के जो टेम्पल्स हैं उनके अंदर ये कल्याण मंडपा का जो नोबल फीचर है वो मिलता है। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एक्चुअली में 2019 जो prelims है उससे उसका क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि गयासुद्दीन जो बलबन हैं, बलबन का जो टाइम में ये कौन-कौन सी एक्टिविटी हैं जो हुई हैं। तो अगर हम बात करें फ्रेंड्स, सेपरेट मिलिट्री डिपार्टमेंट इन्होंने क्रिएट किया था। इसके अलावा उलुग खान का इनको टाइटल नसीरुद्दीन महमूद ने दिया था। तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बलबन की बात करें तो स्लेव डायनेस्टी के लास्ट जो ग्रेट किंग हैं वो हैं बलबन। अगर हम स्लेव डायनेस्टी के बारे में बात करें फ्रेंड्स तो 1206 में जो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस डायनेस्टी को स्टार्ट किया, 1206 से लेकर 1210 तक वो रूल किए। उसके बाद, उसके बाद में अगर बात करें तो उनके सन ने जो थ्रोन है उसके ऊपर वो बैठे, बट उसके बाद में क्या हुआ कि इनके जो दामाद थे इल्तुतमिश, इनके दामाद इल्तुतमिश 1211 में बैठते हैं और 1236 तक वो थ्रोन के ऊपर रहते हैं दिल्ली में। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें उनके बाद में रजिया सुल्तान हैं जो पहली वुमेन हैं इन द जो अगर हम बात करें दिल्ली सल्तनत में तो 1236 से लेकर 1240 तक रजिया सुल्तान पावर के ऊपर रहती हैं फ्रेंड्स। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो रजिया सुल्तान है। इसके अलावा अगर हम फ्रेंड्स हम बात करें तो उसके बाद में काफ़ी टाइम पीरियड तक कोई भी जो एफिशिएंट किंग नहीं आते हैं। तो 1266 से लेकर 1288 तक बलबन यहाँ पे रूल करते हैं। बलबन एक्चुअली में तुर्किश मुस्लिम थे और तुर्किश जो मुस्लिम्स को ही फेवर किया करते थे। इंडियन मुस्लिम्स को वो अपने जो एक्चुअली में अगर बात करें उनके जो राज दरबार था उनके अंदर हायर पोजीशंस पे उन्होंने नहीं रखा था। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम बलबन के बारे में अगर हम बात करें तो बलबन ने दीवान अर्ज, दीवान ए अर्ज, दीवान ए अर्ज नाम से जो मिलिट्री डिपार्टमेंट है उसका इस्टेब्लिशमेंट किया। तो बलबन इस वजह से भी काफ़ी फेमस हैं। और इसके अलावा इन्होंने अगर हम बलबन के बारे में बात करें तो बलबन ने बेसिकली काफ़ी कुछ रिफॉर्म्स लिए थे, जैसे चहलगामी जो सिस्टम था उसको ख़त्म किया। इसके अलावा चहलगामी के पीपल्स को आपस में मिलने नहीं दिया करते थे ये, इन्होंने अपना स्पाई सिस्टम काफ़ी अच्छा डेवलप किया था। तो ये कुछ बलबन की रिलेटेड कुछ बातें हैं फ्रेंड्स। तो हम इसका अगर बात करें आंसर का तो C is the correct answer friends. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है जो पशुपति सील है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है कि पशुपति सील में एक्चुअली में कौन-कौन से जो एनिमल्स हैं जो पशुपति सील से एसोसिएट हैं। तो वो हम फ्रेंड्स अगर हम बात करें ये अगर पशुपति का जो सील है, अगर हम बात करें ये अगर पशुपति का सील है तो पशुपति के सील में एक्चुअली में च-, चार जो एनिमल्स हैं उनके बारे में बेसिकली बताया है। Elephant and tiger, एलिफेंट एंड टाइगर जो उसके राइट साइड में है, पशुपति सील के राइट साइड में, तो इस साइड में होंगे। इसके अलावा बात करें अगर लेफ्ट साइड की अगर बात करें तो वहाँ पे एंटीलोप है, और एंटीलोप तो बेसिकली जो डाउन साइड द जो बिलो सीट है वहाँ पे है, और राइनासोर्स और बफेलो, राइनासोर्स और बफेलो, बुल का वहाँ पे मेंशन नहीं है फ्रेंड्स, तो one and three is the correct. तो एलिफेंट है, बफेलो है, एलिफेंट एंड टाइगर है राइट साइड में। अगर हम इसके अलावा लेफ्ट साइड की अगर बात करें तो लेफ्ट साइड में है राइनोस और इसके अलावा बफेलो, बुल का वहाँ मेंशन नहीं है। और अगर डाउन साइड की अगर बात करें सील के तो वहाँ पे बुल वो जो एंटीलोप हैं उनका फोटो मिलता है, टू एंटीलोप का। फ्रेंड्स इसके अलावा बात करें पशुपति सील में तो इसके बहुत सारे हिस्टोरियंस का मानना है कि कुछ लोग इनको देवता मानते हैं कि भगवान है, कुछ लोग इनको वुमेन गोडेस मानते हैं, फीमेल गोडेस मानते हैं कि वो हैं। तो इसके हिस्टोरियंस के काफ़ी डिफरेंस है इसमें, तो one and three correct answer है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की कौन सी साइड से क्या क्या मिला है, जैसे लो, लोथल के डोकी आर्ट्स काफ़ी फेमस हैं, तो इस, इससे रिलेटेड यूपीएससी काफ़ी क्वेश्चन पूछता है। और जो मैप है, जो साइट्स का जो मैप है, उनको आपको काफ़ी अच्छे से मेमोराइज होना चाहिए। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इनमें पूछा है कि कौन सा टेम्पल है जिसको सबसे लेटेस्टली कंस्ट्रक्ट किया गया है। तो फ्रेंड्स हम बात करें सन टेम्पल ऑफ कोणार्क की, तो इसको 1250 जो थर्टीन सेंचुरी है उसमें ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी है, ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी, तो ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी के जो किंग हैं नरसिम्हा वर्मन, तो नरसिम्हा वर्मन के द्वारा इनको कंस्ट्रक्ट किया गया है। इनको नरसिम्हा वर्मन जो ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी है उसके जो किंग हैं, ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी के किंग हैं, तो उन्होंने इसको कंस्ट्रक्ट किया है sun Konark temple, sun temple of Konark जो उड़ीसा में लोकेटेड है। अगर हम कैलाशनाथ टेम्पल की अगर हम बात करें तो एलोरा में लोकेटेड है फ्रेंड्स, तो एट सेंचुरी का ये टेम्पल है। इसको अगर बात करें तो राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के जो कृष्णा थे, कृष्णा नाम के किंग थे राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के, तो उन्होंने इसको कंस्ट्रक्ट किया था। इसके अलावा फ्रेंड्स हम ये एक्चुअली में एक मोनोलिथिक है फ्रेंड्स, और अगर हम बृहदेश्वरा की हम बात करें तो बृहदेश्वरा टेम्पल जो वन थाउजेंड के आसपास जो जिसको राजा राजा नाम के जो किंग हैं चोला डायनेस्टी से, उन्होंने इसको कंस्ट्रक्ट किया था। अगर बृहदेश्वरा की बात करें हम चोला डायनेस्टी के तीन जो टेम्पल्स हैं वो काफ़ी फेमस हैं फ्रेंड्स, जिनको ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल्स भी बोला जाता है। एक तो बृहदेश्वरा टेम्पल है, इसके अलावा है गंगाई कोंडा चोलापुरम और ऐरावतेश्वरा जो टेम्पल है, वो तीन टेम्पल हैं। लड़खान टेम्पल की बात करें तो ऐहोल में सिचुएटेड है और बेसिकली जो चालुक्याज के जो टेम्पल हैं उनसे रिलेटेड है फ्रेंड्स ये ऐहोल में। तो इस टेम्पल को बेसिकली फिफ्थ सेंचुरी में कंस्ट्रक्ट किया गया था। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें बृहदेश्वरा टेम्पल की, तो एक ये जो टेम्पल है जो कंटेम्प्रेरी है उड़ीसा के अंदर एक टेम्पल है फ्रेंड्स, उसका नाम है राजा रानी टेम्पल, जो भुवनेश्वर के पास लोकेटेड है राजा रानी टेम्पल, तो उसका कंटेम्प्रेरी है बृहदेश्वरा टेम्पल। तो लेटेस्ट टेम्पल की अगर बात करें फ्रेंड्स तो Konark A is the correct answer यहाँ पे।
ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम अगर हम चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में इसमें पूछा है थिएटर और जो रीजन है उनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन है। तो बेसिकली भी अगर हम बात करें थिएटर से रिलेटेड है, भावावी जो है वो गुजरात के अंदर फ्रेंड्स किया जाता है। इसके अलावा अगर हम नौटंकी बात करें तो यूपी में किया जाता है। और इसके अंदर वेरी फेमस है कुछ घराना है, इसके अंदर कुछ स्कूल्स हैं, जैसे हरदोई का स्कूल है, सीतापुर का स्कूल है, तो इस तरह से कुछ स्कूल हैं। तो इसके अंदर एक गुलाबा बाई हैं जो कानपुर की वेरी फेमस है, जो नौटंकी को काफ़ी फेमस किए थे। इसके अलावा भोना की अगर हम बात करें फ्रेंड्स तो भोना तो आसाम के अंदर है, जो अंकिया नाट है उसका पार्ट है, अंकिया नाट। तो अंकिया नाट को बेसिकली अगर हम बात करें तो उस शंकरा देवा हैं, शंकरा देवा वेरी फेमस, जिन्होंने सटरिया डांस को भी स्टार्ट किया था। तो शंकरा देवा ने इसको स्टार्ट किया था, जो भोना है, अंकिया नाट है उसका पार्ट है भोना। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें तो तीनों पेयर करेक्टली मैच है, C is the correct answer. इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें आईएनए जो प्रिजनर्स हैं, जो हमारे लेटर फेज था जो फ्रीडम स्ट्रगल का, जिसमें आईएनए प्रिजनर्स को इंडिया में लाया गया था, तो उनके जो केस की जो एक्चुअली में जो केस है जो इनको किसने लड़ा था, तो इस टाइम में 1945 के टाइम में फ्रेंड्स कांग्रेस का एक स्पेशल सेशन होता है after the world war two. तो उस सेशन के अंदर एक, एक जो एक बात रखी जाती है कि जो कुछ जो हमारे I N A, I N A जो प्रिजनर्स हैं उनको डिफेंड करने के लिए जो कांग्रेस के जो उस टाइम में लीडर्स हैं उनके अंदर में जो भी एडवोकेट्स हैं वो लोग इसके अंदर जाएंगे। तो इसमें जो कमेटी बनती है, कमेटी में कुछ नाम है फ्रेंड्स, तो कमेटी में नाम है फ्रेंड्स भूलाभाई देसाई, भूलाभाई देसाई, तेज बहादुर सप्रू, भूलाभाई देसाई, तेज बहादुर सप्रू, कैलाशनाथ काटजू, कैलाशनाथ काटजू, जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू एंड आसफ अली। तो ये कुछ लीडर्स हैं जो गए थे वहाँ पे डिफेंड करने के लिए। अगर हम बात करें इन लीडर्स की दोबारा से, भूलाभाई देसाई, तेज बहादुर सप्रू, कैलाशनाथ काटजू, जवाहरलाल नेहरू एंड आसफ अली कुछ लीडर्स हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम आईएनए प्रिजनर्स की बात करें, जो बेसिकली थ्री प्रिजनर्स हैं, जिनको थ्री जो स्टार्टिंग में जिनका ट्रायल हुआ, जो रेड फोर्ट में जिनका ट्रायल हुआ था, तो प्रेम कुमार सहगल, इसके अलावा शाहनवाज खान और गुरबख्श सिंह ढिल्लों, ये तीन लीडर हैं। प्रेम कुमार सहगल, शाहनवाज खान और गुरबख्श सिंह ढिल्लोन। तो ये कुछ तीन लीडर्स हैं जिनका, और इसके बाद में आईएनए पे जो प्रिजनर्स का जब ट्रायल हुआ तो पब्लिक का जो सेंटिमेंट्स है वो हाई हो गई और उसके बाद में डिसाइड हो गया था कि यहाँ पे ब्रिटिश यहाँ पे नहीं रह सकते। उसके बाद में यहाँ पे कंटिन्यू जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग से रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ का स्टार्टिंग हो गया था फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें तो इसके अंदर पूछा है जो भीमा का जो लॉन्च है, भीमा का जो लॉन्च है तो इनमें कौन सी जो ओल्डेस्ट हमारी जो केव हैं जहाँ पे लोकेटेड है, ओल्डेस्ट भीमा का जो लॉन्च है बेसिकली जो पांडव है जो कौरव जो लोग थे महाभारत जो माइथोलॉजी से रिलेटेड है, तो अजंता में भी नहीं है वो, एलोरा में भी नहीं है। अगर भीमबेटका की बात करें तो फ्रेंड्स वहाँ पे करेक्ट है। कनेरी केव तो बॉम्बे के अंदर लोकेटेड है फ्रेंड्स। तो अगर हम बात करें भीमबेटका केव की तो वी एस वांकर हैं जिन्होंने इस केव को जो खोज निकाला था। तो फ्रेंड्स यही है भीमबेटका जो विंध्या पर्वत के वहाँ लोकेटेड है मध्य प्रदेश के अंदर प्रेजेंटली। तो हमारी अगर हम पैलियोलिथिक साइट्स की बात करें तो उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भीमबेटका का नाम आता है, कर्नूल का नाम आता है, कर्नूल बेसिकली जहाँ पे फायर का आविष्कार हुआ था। इसके अलावा हुंसगी का आता है, हुंसगी जहाँ पे हमको जो शतुरमुर्ग है उसका जो एग सेल्स मिले थे ये। तो फ्रेंड्स ऐसी ये कुछ साइट्स हैं जिनके बारे में हमको पता होना चाहिए बेसिकली। इसके अलावा तो this is all about today discussion friends. तो आप इन क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कीजिए और प्रैक्टिस करने के बाद में आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन कीजिए। तो हम हर संडे को इस टाइप से क्विज लेके आते रहेंगे फ्रेंड्स। तो thank you friends, thank you very much.